कि गुड मॉर्डिंग इस्टुडेंट आज देखें प्रश्णवली 15.1 का कुष्चन नंबर 3 इस सवाल में महादिका की सहता से ग्याद करना है पहले लिखेंगे दिया गये आकड़ा का पिपर दिये गये आकड़ा जो दिया गये वो लिखें 13, 17, 16, 14, 11, 13, 14, 11, 13, 14, 11, 13, 10, 16, 10, 16, 11, 18, 14, 18. कि यहां भी कॉंटिंग कर यह किताब में दो दो चार दो छे दो आट दो दस दुबारा अब आरोही करम में लिखने पड़ आरोही करम में सबसे चोटी वेलु को उने दस फिर ग्यारा कितनी बार है दो बारा फिर बारा एक बार है तेरा दो बार फिर चौदा एक बार पंदरा नहीं है शोला दो बार सत्रा एक बदो बार अठारा एक बार कॉंटिंग रो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दज ग्यारा बार यह हो गया है अम आई है सबसे पहले लिखिए करम संख्या तरीका वही रहेगा करम संख्या एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ पद एक्स आई किता है दस ग्यारा बगल मना दो बारम बारता बारम बारता ईफ आईस है दस एक बार है गयारा दो बार है बारा एक कार तेरा दो बार है अ एक साथ पांच बारा एन बराबर सिग्मा एफ आई बराबर बारा क्लियर एन एक सम संख्या है मादिका मे बराबर एन बाई टू मापद प्लस एन बाई टू प्लस मापद बटे दो बारा बटे दो मापद प्लस बारा बटे दो प्लस समापद बटे दो शटमापद प्लस साथमापद बटे दो शटापद को ना आएगा एक दो तीन चार पांच छह साथ शटा तेरा है वो फिर चवदा तेरा प्लस चवदा बटे दो यहां तक देखिए सब लोग पहले हमने आकड़ा लिखा पर आरोई ग्रम में लिखा फिक्पद लिखा उनकी बारां बारता लिखा सवाल को कर दिया के लिए यह आपका आगया यहां तक क्लिए संब के लिए लगेगा अब हम लोग को निकालना है विचलन क्या निकालना विचलन बिए बरावर एकसाई माइनस एमी संचाई बना देता है संचाई बारहं वारता इसको सी अफ्षे पहले काए तीन पिछाब शह एक साथ नो ग्यारा और बारा तो आप देखेंगे छटा पज़ तेरा है एक साथवा पज़ कौन है चौदा है तो ये तेरा और चौदा पी देखिए संचेई बारा इम्बारता में छट्वापज सामने जाएंगे तो आपका तेरा आएगा और साथवा पांच छहटा पर तीन सात्व पर चौदर दोनों को जोड़ा आया तेरा सम्लों पांच अब हम लोग निकालेंगे विचलन क्या निकालेंगे विचलन विचलन डी आई वराबर एट साई माइनस मे मॉड मादिकां मे हैं एक पत को घटाएंगे तो दस माइनस तेरा दसम्लों पांच पर फिर ग्यारा माइनस तेरा दसम्लों पांच फिर बारा माइनस तेरा दसम्लों पांच फिर तेरा माइनस तेरा दसम्लों पांच फिर चौदा माइनस तेरा दसम्लों पांच पंदा नहीं है चोजा तेरा दसंदो पांच फिर सब्तरा तेरा दसंदो पांच फिर ठारा तेरा दसंदो पांच गिन का दिये गोजिकत परावर घड़ाए ये माइनस तीन दसंदुपाइट बराबर आजाएगा तीन दसंदुपाइट यहाँ 2.5, माइनस नहीं, तो 2.5 यहाँ गटाएगे माइनस गटाएट का 1.5 तो आजाएगा 1.5 यहाँ माइनस का 0.5 आ जाएगा 0.5 यहाँ खतागे 0.5 आ जाएगा 0.5 फिर सुबला दस में से 5 गया 5 और 5 में 3 गया 2, 2.5 तो पॉइंट 5 फिर आओ 17 छे में जाएगा 3.5 आ जाएगा 3.5 फिर साथ यहाँ जाएगा 4, 4 हमनों 5 तो आज आएगा 4 हमनों 5 परक्त अब निकाल गया एफ आएफ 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 कितना है एक दो फिर एक फिर दो फिर एक फिर दो दो एक तीन चार दो चैक साथ दो नो तो ग्यारा एक बारा यहाँ अब गुणा करिये गुणा करके देखियेंको तरके सम करिये गुणा करिये और सम करिये एक करेंगे तीन चार पांच में तीन चार आएगा तीन चार पांच पच्चीत दुनी पचास वन पॉंट फाइव पांच दुनी दस जीरो पॉंट फाइव पच्चीत दुनी पचास पैते दुनी सत्तर पैता यह कि लिए ने लिए विए एट यह जी शिगमा एफ इडि आए बराबर मास्य पांच पांधर पंद्रा पंद्रा पांच भी यस दुनी से लगर दो धिव्एु चड़ एँका क्याण अब माद विचलन क्या निकालना है माद विचलन यहां करिए इसाफ़ा दीजें यहां लिखे माद विचलन बराबर शिर्मा एफ आई डिया बाई शिर्मा एफ आई हैं यहां सिगमा एफ आई डीया के मतलड़ हो गया 28 और एफ आई का मतलड़ हो गया 12 24 24 जार बारताई 37 बारताई 37 यह निकलाए II टू पॉइंट 23 तो सवाल नंबर तीं सवाल नंबर सवाल नंबर साथ सवाल मुंबर आठ यह चारों सवाल एक जैसे लगेंगे फिसमनलिए सवाधों निनमने लगाया है सवाल नंब 2.3D सवाल नमबर 11 11 और 12 जैसे लगेंगे ज्यान दिजेगा सवाल नमबर 11 और 12 एक जैसे लगने है सवाल नमबर 11 कैसे लगा जाएगा उसमें वर्गंतराल भी दिया गया है तो वर्गंतराल लिखिए पहले पहले क्रम संख्या लिखिए क्रम संख्या पूर्गंतराल निमाएग वर्गंतराल लिए है जीरों से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालिस, चालिस से पचास, पचास से साथ, एक नमबर, दो नमबर, तीर नमबर, चार नमबर, पाँ नमबर, चाहिए ठेक, अब इनकर निकालिए पच, पच मतलब मद्मान पच, मद्मान पच, कैसे निकलेगा, एक साई बराबर, लवन प्लस लटू बाई टो, तो जीरों प्लस दस बटे दो, दस प्लस बीस बाई टो, फिर बीस प्लस तीस बाई टू, चीज प्लस चालिस बटे दो, चालिस प्लस पचास बटे दो, पचास प्लस साट बटे दो, यहां दस, पाच, तीस का, पंद्रा, यहां पक्चीज, यहां पैंतिस, यहां पंतालिस, यहां पस्पन, आगा, अब देखिए, बारम, बारता, एफ आई, किताब में देखिए, बारम, बारता, एफ आई, किताद दिया हुआ है, उसको काफी से पर उतारिए, बारम, बारता, एफ आई, किता, किताद दिया है, छे, आठ, चौदा, छे, आठ, चौदा, छे, आठ, चौदा, छे, आठ, चौदा, सोला चार दो, संचाई बारम बारता, सीयप, आठ, आठ, शे, चौदा, अठाईस, आठ, शे, आठ, चौदा, से लगए, दो, स्वादा, चौदा, पचाउस, एज़र आईए, एड, बराबर, सिगमा, एफ ए, चार दो, तो आगे हैं एक समसंग हैं एन बराबर पचास समसंग है इसमें सम विसम का कोई मतलब नहीं एन बराबर एन बाई टू बराबर पचास बटे दो बराबर पचीस यहां हुआ पदर पचास बटे दो बराबर पचीस मा पदर क्लियर अब देखिए पचीसमा पद संचाई बारबर अबारता में कहां पड़ है इसका पदर इसमें के एक से छह पत्तक है इसमें इस वाले में साथ से लेके चोड़ा पत्तक है जो पंदर पंदर से लेके टाइस तक इसमें आएगा तो परगंता आजाएगा अ कि इसको एल बंस से इसको एल जो से पूछना कुछ कि इसको एल बन से इसको एलटू से इसको एल्टू से यह मैं कि पचीसमा पत के लिए 11 बरावर 20 एल 2 बरावर 30 किलियर ये किलियर हो गया अब देखिए अब देखिए अब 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 आदिका निकालता हूं अब इस वाल बहुत छोटा है ये निकाल दी आपका 11 वाल 2 किलियर अब इसके सामने वाला पत F इसको किस्चे दिखाएंगे C से अब सी ली दिए सी का मतलब हो गया जब सुपरवाला जो आइस था उसको सी से इसको सी से डिनोट कर दीए इसको किसे डिनोट करेंगे सी से सी आया सी बराबर चौदा जो हमने निकाला था पचीसवा पचीसवा इसमें था इसके जश्ट पावाले को सी इसके जश्ट एफ लिख देते हैं कि लिए एफ लिखा यहां तक हो गया आपका एफ अब लिखने माधिका माधिका मे बराबर L1 प्लस L2 माइनस L1 बटे एफ अब M माइनस C M माइनस C के लिए है अब देख लीजे मान रखो 20 प्लस 30 माइनस 20 F का मतलब 14 M का मतलब 25 20 का मतलब 14 20 प्लस 10 14 और यहां 11 20 प्लस 110 बटे 14 भाग दो चौदा का भाग 110 बटे 14 का भाग 110 में दी दिए 14 सत्य अठाणनबे 10 में से आठ गया दो और 10 में से नों के रहे एक दस अनों लगा दी जा आठ बार गया 8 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 फिक तुदा पंचे सत्तर 7.9 20 प्लस 7.9 बराबर 27.9 आप पर यह आगया 7.9 क्लियर अब फिर वही विचलन्ट दी आई बराबर एकसाई माइनस एम ए पिलियर एकसाई कितना है पांच पंदरा पक्चीश पैतिस पंतालिस पच्पन हाँ 27.9 यह नहीं नहीं इनको घटा घटा के लिखिए इसलिए माइनस प्लस का कोई फरक नहीं पड़ेगा चिन वही का वही पॉस्टिब ही रहेगा के लिए सबी बच्चों को बसमादी का निगालने तरीका वदल गया अब देखिए गटाईये कित्ता आएगा वाइव दसम्नो नौ नौ साथ पांच गया दो बारा सम्नो नौ यहां गटाईये दसम्नो नौ दो कि दसम्नो गया एक छोदल में साथ गया साथ दो में दो गया जी लो Divine दस्ट में से नौगल एक, छोदल में साथ गया साथ दूम्नो गया एक, यहा9 गया अब फिर लिको उाट यहाए एफ आई डी आई एफ आई डी आई एफ आई कितना है छे आठ चुदा सोला चार दो यहाँ पे सिगमा एफ आई डी आई जूड़ना है यहाँ करो बाइद दसम्लो नो बाड़ा दसम्लो नो दो दसम्लो नो साथ दसम्लो एक सत्ता दसम्लो एक सत्ताइद दसम्लो एक गुणा करें गुणा करें देखिए क्या आता है माल छे का गुणा करें नो में कज़ नुआ छे गेंगा कि यहाट चैन नुआ चौववन पांच चैनली बारा हां सां northwest पॉपाऊ गाल्य पर याट आठ नवाबाद्तर साथ दुनी सोला आठ नवाबाद्तर के साथ हासर ता दुनी सोला चार भी तेश असी लगना दो आठ एक नने आठ दस गुए थेट फिर टू पॉइंट नाइन का गुणा चबुदा में करिये चार नवाब छत्तिस तीन चार दुनी आठ इन गयारा और नौ और दो चार सोच्ज एक नन दस गुण दस गुण तो चालिस गुण दस गुणा च्यूणा करिये शोला गुड़े साथ असंदो ए एक अगुड़ा सोला साच चांग ब्याली चार साथ एने साच चार ग्यारा चै टीन एक एक सो तीरा संदो छै एक सो तेरा टुखन लोच चै पिर चार एक अन्ने चार पर चार सत्यए टाइट दो चैशनि चार चार ऍसार एक स्ता लोच पर च्वीस चाहासँ लगाँ दो दो चाहरा जाति बारा थीस तोब शेज़गे लिगतों पिर दिख लेगे तो दुबारा सिंपंदरा फंदादाबचिस अतर लगा दो पांदो साथ चैरा च्वदा चाहरा दो बिश्टी सथ लगा दो तीजार पांच फंदादादफंदो चाहर अम निकालेए माद विचिलन क्या निकालना है माद विचिलन माद विचिलन क्या है सिग्मा एफ आई डी आई बटे सिग्मा एफ आई फिर आ जाएए पांच वन पांच पॉइंट फॉर बटे पचास पचास ही तो है अच्छी अब भाग देजिए पचास का पचास का भाग दिया कितने हैं पांच सो पंदा सम्दो चार एक बार नहीं गया दस पांच तहीं पंदरा चालेश दस दसम्नो तीन कि अधर दसम्नो तीन करके आया मिला लिए अंसर आफ लोग आज यह प्रिस्नवली खतम हो गई है बाकि उसको स्वाल बारवा में लगा लिए अंगो गरसे करके एक कर दो